Hello friends, welcome to my new video. तो आज मैं एक नई वीडियो के साथ आया हूँ। जो भी ट्रेड्स मैंने ली हैं, जो भी रीज़न है, सब बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ price action से रिलेटेड कुछ डीप ट्रेड्स ट्रेड्स हैं बहुत ज़्यादा, वो भी बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो वीडियो के एंड तक देखना, बहुत अच्छी वीडियो बनी है, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, मैंने क्या चीज़ देखी, क्या लॉजिक्स लगाए, हर एक चीज़ को, ठीक है। तो मैं ये वीडियो प्ले करता हूँ। पहले मैं बता देता हूँ, देखिए मार्केट क्या चल रही थी, अप डायरेक्शन में चल रही थी। अगर मैं इसको एक मिनट, अगर मैं इसको दिखाने की कोशिश करूं, मार्केट में क्या चल रहा था, higher high, higher low, higher high. Market यहां से क्या करने की कोशिश कर रही है, मार्केट यहां से यू टर्न करने की कोशिश कर रही है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। इसके बाद मैंने क्या देखा, मार्केट के अंदर जैसे बायर ने इस पॉइंट को टच किया, स्ट्रॉन्ग तीन सेलर की कैंडल आई। उसके बाद बायर रिप्लाई में इंक्रीज हुए, फिर भी बायर आगे कंटिन्यू नहीं कर पाए। क्लियर हुआ। फिर अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जब ये स्क्रीन थोड़ी जूम इन होगी मैं आपको आपको एक चीज़ दिखाऊंगा जो मैंने देख के ट्रेड ली है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे क्या है, तीन सेलर की कैंडल आई, तीन सेलर की कैंडल के बाद ट्रेंड क्या था, अप था। तो बायर ने जब डोमिनेट करने की कोशिश करा, लेकिन सेलर वापस आ गया। अब सेलर के आने के बाद ये बायर चाहता तो इस पॉइंट से एंट्री ले सकता था, क्योंकि अप डायरेक्शन की लास्ट कैंडल है ये। सेलर ने बायर की मदर कैंडल पे क्लोजिंग दी, लेकिन बायर ने यहां से एंट्री नहीं करी। सेलर ने कंटिन्यूशन सिग्नल दिया, लेकिन यहाँ पे मैंने लेफ्ट हैंड साइड एक लेवल में भी आपको दिखेगा, अभी मैंने left hand side level draw करा हुआ था, उस पॉइंट से मेरे को पता था मार्केट इस पॉइंट से एंटर हुए हैं, तो देखते हैं ये लेवल ब्रेक हो पाता है कि नहीं। तो मैं उसी वजह से मैंने यहाँ पे एक लेवल ड्रॉ किया था। तो सेलर ने फिर, अब क्या आप इस कैंडल को वीक कैंडल बोलोगे? नहीं, ये सेलर की एक डाउन डायरेक्शन के लिए प्योर कंटिन्यूशन कैंडल है। ये बायर इस वजह से आ गए क्योंकि ये बायर का एरिया है, ये एक सपोर्ट लेवल है। जब बायर एरिया से सपोर्ट लेवल से बायर ने एंट्री करी, अब देखो हुआ क्या, मैंने ली यहां पर एक, अरे यार एक मिनट, ये देखो मैंने ली यहां पर एक पुट की ट्रेड। पुट की ट्रेड लेने का रीजन समझो, अगर सेलर यहां पर आता फर्स्ट टाइम स्ट्रॉन्ग और फिर स्ट्रॉन्ग बायर आया, मुझे अभी पता है इस बायर ने हार नहीं मानी, नहीं मानी ना इन दो कैंडल ने। अगेन सेलर ने एंट्री करी, लेकिन क्या सेलर वीक हुआ? ये कैंडल वीक नहीं है, सेलर के लिए डाउन डायरेक्शन के लिए प्योर कंटिन्यूशन कैंडल है। फिर सेलर से गलती क्या हुई, उसने बायर एरिया पे स्टॉप कर दिया। फिर जब बायर एरिया पे इसने स्टॉप किया, इस बायर ने एंट्री करी। किसने? इस बायर ने अपने एरिया से एंट्री करी। लेकिन ध्यान से देखो, एक मिनट पॉज करता हूं। इसने क्या प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर हाई लगाया? नहीं लगाया। ठीक है, बॉडी टू बॉडी डोमिनेट किया, बायर एरिया से बायर एंटर हुए, लेकिन डाउन डायरेक्शन के लिए सेलर ने क्या हार मान ली? नहीं मानी। ये एक प्योर कंटिन्यूशन सिग्नल है। अगर बायर चाहते कंटिन्यू करना तो वो बॉडी टू बॉडी डोमिनेट कर रहा है, एटलीस्ट एक न्यू हाई लगा देते, राइट। तो मेरे को कंफर्म हो जाता कि हाँ भाई ये वाला ट्रेंड, ये वाली डायरेक्शन ऊपर को चलना चाहती है। लेकिन बायर ने बॉडी टू बॉडी तो डोमिनेट किया, लेकिन प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं कर पाया। इसका मतलब सेलर ने बायर को न्यू हाई नहीं लगाने दिया। कॉमन सी बात है, अगर बायर न्यू हाई नहीं लगा पा रहा तो कौन नहीं लगाने दे रहा? सेलर नहीं लगाने दे रहा। इसका मतलब सेलर की ये लास्ट कैंडल मुझे पहले ही पता लग गई है, ये कंटिन्यूशन कैंडल है और सेलर कमजोर नहीं हो रहे, बायर एंटर कर रहे हैं, लेकिन बायर ने न्यू हाई नहीं लगाया, मेरे को प्रॉपर कंटिन्यूशन सिग्नल नहीं दिया। इसके हाई की वजह से मैं बताऊं तो मैंने यहां पर पुट की ट्रेड प्लेस करी। यहां पर इस पॉइंट से ध्यान से देखो, बायर स्ट्रांगली एंटर हुए, सेलर एंटर क्यों हुए, क्यों हुए सेलर एंटर? फिर सेलर की कंटिन्यूशन कैंडल के बाद फिर बायर ने बॉडी टू बॉडी डोमिनेट किया, हाई क्यों नहीं लगाया? इसका मतलब सेलर कंटिन्यू करना चाहते हैं। ठीक है, ठीक है, ये हमारी पहली ट्रेड विन हो गई। अब मैंने यहां पर वेट करा, मैंने यहां ट्रेड नहीं लिया। अब मैं एक मिनट बताता हूं <clears throat> मैंने यहां पर वेट क्यों किया, ध्यान से देखना। मार्केट में जब सेलर इस पॉइंट से स्ट्रांगली एंटर हुए, फिर इस पॉइंट से बायर ने भी हार नहीं मानी। ध्यान देना मैं क्या कह रहा हूं, इस पॉइंट से बायर ने भी हार नहीं मानी, फिर सेलर आए इस पॉइंट को ब्रेक करने के लिए, फिर ये वाला बायर अपने ही एरिया से एंटर हुआ, लेकिन न्यू हाई बना के मेरे को कंटिन्यूशन सिग्नल नहीं दे पाया, राइट। उसलिए इसीलिए मैंने इस कैंडल की कंफर्मेशन को इसके हाई से यहां पे मैंने पुट की ट्रेड लेने का सोचा। क्लियर हुआ? लेकिन यहां पर मैंने ये तो देख लिया कि सेलर नीचे जाना चाहता है, स्ट्रॉन्ग आए, स्ट्रॉन्ग आए, तो इसके हाई से सेलर की एक्सपेक्टेशन मुझे थी, तभी मैं पुट के साथ गया। लेकिन क्या मैं ये कह सकता हूं कि बायर ने हार मान ली? नहीं मानी। Strong buyer, even strong buyer body to body dominate कर रहा है, तो मेरे को उम्मीद थी कि इस जोन के ब्रेकआउट के बाद कहीं रिट्रेसमेंट ना आ जाए, इसलिए मैंने यहां पर पुट की ट्रेड नहीं ली। और कुछ बंदे बोलेंगे सर आप रिट्रेसमेंट के साथ चले जाते। हाँ मैं जा सकता था रिट्रेसमेंट में, लेकिन ध्यान से देखो सेलर बैक टू बैक अपने आप को इंक्रीज कर रहा है, तो ऐसे टाइम पे ऐसे भी हो सकता था कैंडल ओपन होती ऊपर जाती, एक मिनट, कैंडल ओपन होती ऊपर जाती, रिजेक्ट होती और डायरेक्ट बेरिश कैंडल फॉर्म हो जाती। क्लियर हुआ? इसलिए मैंने यहां पर कॉल की ट्रेड प्लेस नहीं करी। ठीक है, मैं आगे प्ले करता हूं।
सेलर देख रहे हो कितना स्ट्रांगली एंटर कर रहा है। इसका मतलब मैं जो सोच रहा था मार्केट यू टर्न करने की कोशिश कर रही है वो सच बात है। बायर चाहते तो अपने एरिया से वापस से पहला हाई लगाने की कोशिश करते, बायर नहीं लगा पा रहे। इसका मतलब सेलर कंटिन्यू करेगा, ठीक है। अब बायर क्या कोशिश करेगा, बायर बोलेगा कि तूने मेरे को जिस लेवल के नीचे लाके खड़ा किया है मैं वापस से उस लेवल के ऊपर जाने की कोशिश करूं। लेकिन सेलर क्या करेगा, उसको इस लेवल के नीचे रखने की कोशिश करेगा। अगर सेलर बायर को इस लेवल के नीचे रखने में, ये देखो रिजेक्शन देख रहे हो, इसीलिए इसी चीज के डर के लिए मैंने यहां पर कॉल की ट्रेड प्लेस नहीं करी थी। मुझे डर था कि डायरेक्ट एक बेरिश कैंडल क्यों ना बेरिश कैंडल तो ना बन जाए, क्योंकि सेलर बहुत स्ट्रांगली एंटर हुए हैं, तो मुझे वेट करना था। अब देखो, अब देखो यहां पे मैंने ली एक पुट की ट्रेड। हाँ ट्रेड रिस्की हो सकती थी, उसका रीजन बताता हूं। पहली चीज मैंने क्या बताया, मार्केट ने यू टर्न कर लिया। यू टर्न करने के बाद मेरे को पक्का पता था ये कैंडल अपनी एंट्री देने की पूरी कोशिश करेगा, ठीक है। तो जब इस कैंडल का ब्रेकआउट के बाद रिट्रेसमेंट आई, अब रिट्रेसमेंट आने के बाद मैंने क्या बोला था, ये सेलर पूरी कोशिश करेंगे इस बायर का जो रिप्लाई आया है यहां पर उसको इस लेवल के नीचे रखने की, और बायर के अंदर दम होगा अगर वो इस ट्रेंड को कंटिन्यू करना चाहेगा तो वो इस लेवल के ऊपर आने की पूरी कोशिश करेगा। लेकिन हुआ क्या, सेलर ने बायर को इस लेवल के नीचे रख दिया। तो मैंने यहां पे पुट की ट्रेड ली, लेकिन मेरे से गलती हुई। ध्यान से देखना, मैं आपको दिखाता हूं। कैंडल की ओपनिंग देखो, फर्स्ट कैंडल की ओपनिंग, एक मिनट मैं फिर पीछे करता हूं, थोड़ा सा पीछे करके दिखाता हूं। देखो ध्यान से, कैंडल की ओपनिंग गैप डाउन हुई, देखो गैप डाउन हुई और फर्स्ट नीचे गई। ये रिस्की था, मैंने ये चीज देखा नहीं और मैंने डायरेक्ट पुट की ट्रेड ले ली क्योंकि बहुत शॉर्ट ट्रेड थी, मेरे को प्योर था ये एक एक कंफर्मेशन थी ये कि एक रिट्रेसमेंट कैंडल है जो कि सेलर ने बायर को हरा दिया यहां पर, और अब सेलर कंटिन्यू जाएंगे, लेकिन एंड मूवमेंट पे मतलब कैंडल स्टार्ट होते ही हुई गैप डाउन ओपनिंग और फर्स्ट नीचे गई। इसका मतलब डर है कि बायर के आने का चांस है, तो इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा डर गया था कि मैंने कहा यार यहाँ पे तो सेलर के आने का चांस है लेकिन कैंडल गैप डाउन की ओपनिंग दे रही है, तो ये तो चलो बाय लक देखते हैं क्या होता है, मैं बताता हूं। ये सच में रिस्की ट्रेड थी, सच में मैं मानता हूं ये एक रिस्की ट्रेड थी क्योंकि गैप डाउन नहीं होना चाहिए था। ये गैप डाउन कौन करवाएगा, अगर सेलर को आना होता तो साथ ओपनिंग से भी आ सकता था, गैप अप से भी आ सकता था। ये गैप डाउन कौन करवा रहा है, ये बायर ही करवा रही है। तो चलो बाय लक मैं जीत गया क्योंकि सेलर बहुत स्ट्रॉन्ग थे, उसने बायर को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया, तो ये सेलर कंटिन्यू कर गए, बट रिस्की थी ये। सेलर पूरा डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा है।
ठीक है, हमारी ट्रेड विन हो गई। ठीक है, ये ट्रेड हमारी विन हो गई क्योंकि सेलर ने जब एंट्री करी, बायर को रिट्रेस किया, तो इस कैंडल को यहां रिप्लाई देना था। हाँ, ये गैप डाउन देकर डरा दिया था, लेकिन फिर भी हमारा बाय लक कह लो हमारा विन हुआ। लेकिन अब मेरे को इसके ऊपर डाउट था, अगर मार्केट ने यू टर्न कर लिया, सेलर ने बॉडी टू बॉडी डोमिनेट कर दिया, तो मेरे को ढंग से न्यू लो लगता दिखता, मेरे को नहीं दिखा। मेरे को इस डाउन डायरेक्शन के लिए कंटिन्यूएशन सिग्नल नहीं मिली, इसलिए मैंने यहां पर वेट करा कि यार ये अगर सेलर का कंट्रोल है, मार्केट का टारगेट दूर है। अब ये जो मैं जूम आउट कर करके देख रहा हूँ ना, मैं यही देख रहा था कि मार्केट ने अगर यू टर्न कर लिया तो इसका टारगेट क्या होगा। देखो जो मैं पीछे जाके देख रहा हूँ, ये टारगेट देखने की कोशिश कर रहा था कि मार्केट किस टारगेट को हिट कर सकती है, कहां तक जा सकती है, क्योंकि मेरे को अगर टारगेट का पता लग जाएगा तो उसके बीच में मैं सेफली पुट के साथ खेल सकता हूं। लेकिन अगर मैं टारगेट ही नहीं ध्यान दूंगा, यही गलती होती है, अगर आप टारगेट नहीं ध्यान दोगे तो आप हर कैंडल से डरोगे। अब मैं टारगेट देख लूंगा तो मुझे पता होगा क्या करना है, कहां तक जाना है, कहां तक सेलर के साथ जाना है, और मुझे उसके बाद रिवर्सल की एक्सपेक्टेशन है कि नहीं, ठीक है ना। अब देखो ये कैंडल मुझे कंफर्म कर रही है कि ठीक है ये कैंडल कंटिन्यूशन कैंडल थी और मैंने यहां पे ली एक पुट की ट्रेड। अब देखो मैंने यहां पर पुट की ट्रेड क्यों ली, बहुत सिंपल ट्रेड है, बहुत सिंपल। एक मिनट, मार्केट का टारगेट है ये, ठीक है। सेलर ने जब यहां से यू टर्न किया, यू टर्न करने के बाद उसने इस लेवल का ब्रेकआउट किया, इस बायर की रिट्रेसमेंट आई, रिट्रेसमेंट आने के बाद सेलर ने बॉडी टू बॉडी डोमिनेट करके मेरे को हाफ कंफर्मेशन दी, न्यू लो लगा देता तो मैं और श्योर हो जाता, तो मे बी मैं इस पे ट्रेड ले लेता, बट मेरे को कंफर्मेशन नहीं मिली। लेकिन सेलर रिप्लाई में इंक्रीज हो रहे हैं, टारगेट है दूर और बीच में है ये गैप, तो इसका मतलब ये डायरेक्शन इस गैप को फिल करेगी, इसलिए मैंने यहां पर एक पुट की ट्रेड प्लेस करी। और इसी तरीके के सिग्नल सर्विसेज भी मैं स्टार्ट कर चुका हूं, बहुत अच्छा फीडबैक आता है। अगर आप मेरे पब्लिक ग्रुप में हो तो आप ज़रूर देखिए कि मेरे सिग्नल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही price action के बिहाफ पे मैं ट्रेड्स लेता हूं, और आप भी अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। मेरे पब्लिक ग्रुप के अंदर आपको डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। नहीं तो जो ये वीडियो है इसकी डिस्क्रिप्शन में भी आपको मेरी सारी डिटेल मिल जाएगी कि आप मेरे सिग्नल सर्विसेज को कैसे ज्वाइन कर सकते हो। और ऐसी ही नॉलेज चाहिए तो कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है ना। ठीक है, तो ये ट्रेड बहुत शॉर्ट थी, आगे देखते हैं क्या होता है। ठीक है, ठीक है, अब यहां पर मेरी ट्रेड हो गई विन। ठीक है, अब आगे अब देखो मार्केट के अंदर सेलर ने कंटिन्यूएशन सिग्नल नहीं दिया, ध्यान से देखो, सेलर ने प्रीवियस लो का ब्रेकआउट नहीं किया, सेलर रिप्लाई में श्रिंक हो रहा है, लोअर रिजेक्शन ज्यादा है, इसका मतलब इस एरिया पर बायर एक्टिव है। तो मैं यहाँ पर ट्रेड आई थिंक मैंने नहीं ली, मैं थोड़ा जूम इन थोड़ा सा आगे फास्ट फॉरवर्ड करके देखता हूँ। हाँ नहीं, मैंने यहाँ पर ट्रेड नहीं ली क्योंकि मेरे को डाउन देखो अब मैं चाहता, एक चीज दिखाता हूँ पहले, यहाँ पर ध्यान से देखना। अब मैं चाहता तो मेरे को पता है डाउन डायरेक्शन है, ध्यान से देखो, यही होता है एक राइट नॉलेज लेने का फायदा। अब देखो अगर मार्केट के अंदर मुझे पता है डायरेक्शन डाउन की है, ठीक है, लेकिन अब कुछ बंदे बोलेंगे न्यू लो लग गया तो मैं यहां पर पुट के साथ जाऊंगा, लेकिन अब एक चीज बताओ, ये एरिया किसका है? ये प्रीवियस कैंडल का लो क्या कहना चाह रहा है? ये प्रीवियस कैंडल का लो कहना चाह रहा है कि यहां पर कुछ बायर बैठे थे जो कि बाइंग कर रहे हैं, ठीक है। फिर सेलर का जब आगे ये वाला कैंडल का जब इसका रिप्लाई आया यहाँ पे, तो वो इस लेवल को जोन को ब्रेक क्यों नहीं कर पाया? इसका मतलब यहाँ पे बायर ज्यादा एक्टिव है और सप्लाई को कम कर दिया, बाइंग ज्यादा हुई है, इसका मतलब क्या, इस एरिया पर बायर एक्टिव है, ठीक है ना। इसीलिए मैंने यहां पर कॉल किया, पुट की ट्रेड नहीं ली। अब आप बोलोगे कि सर जब आपको पता था कि आप कॉल की ट्रेड ले सकते हो तो आप क्यों नहीं ले रहे? यही तो फायदा है कि अगर आपको राइट नॉलेज है तो आपको पता होगा कि मार्केट में आप जिस डायरेक्शन में जा रहे हो उसके अगेंस्ट कितना कितना भी कंफर्मेशन क्यों ना मिले, मैं ट्रेड नहीं लूंगा, ठीक है। मैं ऐसे बीच में कहीं पे भी ऐसे एग्जैक्ट रिवर्सल की ट्रेड नहीं ले लूंगा, मेरे को जिस डायरेक्शन के साथ जा रहा हूं मैं उसी के साथ चलूंगा, मैं इसको एज अ रिट्रेसमेंट ही लेके चलूंगा, ठीक है ना। तो कभी भी जिस डायरेक्शन में चल रहे हो उसके अगेंस्ट सोचो अरे यार एक आ जाएगी मैं ले लेता हूं, रिवर्सल की ट्रेड नहीं मत करो। वो डायरेक्शन का ज्यादा फोर्स है, इस वजह से वो कैंडल भी उस डायरेक्शन वाइज बन जाएगी। क्लियर? ठीक है, मैं आगे प्ले करता हूं। ठीक है, बनी बुलिश कैंडल, क्योंकि मुझे लग रहा था कि सेलर ने प्रीवियस लो का ब्रेकआउट नहीं किया तो बायर आने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब मेरे लिए कंफर्मेशन नहीं है। अब ध्यान से देखो एक चीज और, जब भी डाउन डायरेक्शन के अंदर, मैं एक चीज आपको एक, एक छोटा सा एक बात बताता हूं, मार्केट के अंदर ध्यान से देखो, यहां पर अगर कोई पैटर्न वाइज बंदे हैं, बहुत डीप चीज बताने जा रहा हूं, क्या बना यहाँ पे मॉर्निंग स्टार बट फेल हो गया, इंगल्फिंग फेल हो गया, ठीक है, स्पिनिंग टू रिवर्सल कैंडल फेल हो गया, मॉर्निंग स्टार कह लो या इंगल्फिंग कह लो, ये भी फेल होगा, ठीक है, क्योंकि डाउन डायरेक्शन के अंदर आप बुलिश पैटर्न पे ट्रस्ट मत करो, कभी भी मत करो, समझे क्या नहीं? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। पीछे से पैटर्न कॉपी होते हैं, अगर आप पीछे आपको दिख रहा है कोई भी डाउन डायरेक्शन है और डाउन डायरेक्शन में बुलिश पैटर्न कोई भी काम नहीं कर रहा तो इधर भी काम नहीं करेगा, ठीक है ना। तो अब ये रिवर्स हो जाएगी क्योंकि डायरेक्शन डाउन किया और ये पैटर्न काम नहीं करेगा, क्योंकि सेलर का फोर्स है, सेलर कभी नहीं चाहेगा कि बायर अपना पैटर्न सक्सेसफुली कंप्लीट कर पाए, वो करने नहीं देगा, वो इशू क्रिएट करेगा।
ठीक है, ठीक है। अब, अब मेरे को क्या पता चला, मैंने यहाँ पे ली एक पुट की ट्रेड, ठीक है। क्या, किस रीजन की वजह से डाउन डायरेक्शन था, इंगल्फिंग के बाद सेलर ने ये कैंडल एक डाउन डायरेक्शन के लिए प्योर कंटिन्यूशन कैंडल है, और इस कैंडल ने प्रीवियस जो ये जो, अ, स्पिनिंग टॉप है उसके हाई के नीचे भी क्लोजिंग दी, तो डाउन डायरेक्शन कंटिन्यू करना चाहता है। कॉमन सी बात है, अगर ये बुलिश पैटर्न काम करना होता तो नेक्स्ट बुलिश बनती है रिट्रेसमेंट। अगर मैं इसको रिट्रेसमेंट मानूं तो ये कहीं रुके तो सही ना, ये कहीं नहीं रुकी, ना इसकी लोअर रिजेक्शन है, ये प्योर डाउन डायरेक्शन के लिए कंटिन्यूशन सिग्नल है, इसलिए मैंने यहां पर ली एक पुट की ट्रेड। ठीक है, मैं थोड़ा आगे बढ़ा के दिखाता हूं। ठीक है, तो मेरा यहां पे ट्रेड हुआ लॉस, मेरा यहां पर ट्रेड हुआ लॉस क्योंकि डाउन डायरेक्शन चल रही थी। मेरे को पूरा कंफर्मेशन था ये एक पुट की ट्रेड होनी चाहिए, बट कोई बात नहीं, binary trading में कुछ भी ऐसा हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि हाँ भाई ये चीज़ बोली है तो वो चीज़ होगी ही होगी। ठीक है, तो कोई बात नहीं, अगर ये लॉस हुआ मैं अगली ट्रेड में अब रिकवर करूंगा, इसलिए मैंने फिफ्टी डॉलर जो थे उसको हंड्रेड में, अ, चेंज कर दिया। अब देखता हूं मैं कहां ट्रेड पकड़ पाता हूं। ठीक है, अब मैं यहां पर थोड़ा हैरान हुआ, क्यों मैं दिखाता हूं एक मिनट, कि अगर बुलिश पैटर्न या फेल हुआ तो डाउन डायरेक्शन के लिए ये कैंडल कंटिन्यूशन होनी चाहिए थी, तो इसके बाद ये कैंडल बेरिश क्यों नहीं बनी? इसका मतलब इस एरिया पे बायर का स्ट्रॉन्गनेस बहुत ज्यादा है। डाउन डायरेक्शन के लिए कंटिन्यूशन कैंडल में के बाद भी बायर कैसे एंटर कर सकते हैं? तो मैं अब बहुत सेफ चलूंगा, अब सेफ चलना पड़ेगा क्योंकि बुलिश इंगल्फिंग के बाद अगर बेरिश कंटिन्यू कर रहा है तो बायर दोबारा क्यों एंटर कर रहे हैं? समझ गए ना? बुलिश पैटर्न बना, डाउन डायरेक्शन के लिए कंटिन्यूशन सिग्नल बना, तो सेलर क्यों नहीं आए, बायर क्यों आए? और अगेन बायर डोमिनेट कर रहा है लेकिन प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं कर रहा। और यही वाली सिचुएशन जो मैंने यहां बताई थी ना, देखो लास्ट कैंडल स्ट्रॉन्ग थी, हाई पे क्लोजिंग दी, सेलर ने एंट्री करी, तो ये चीज वही हो रही है यहां पे। लास्ट कैंडल का हाई स्ट्रॉन्ग है और डाउन डायरेक्शन ने हार नहीं मानी, तो यही कैंडल अपने हाई से रिप्लाई दे रही है जो चीज यहां हुई थी। ठीक है, तो इसलिए मैं वेट कर रहा हूं कि मेरे को एक सेफ साइड मिले तो मैं ट्रेड करूं।
ठीक है, ये भी अभी देखो मेरे को कंटिन्यूशन सिग्नल नहीं दे रही, मुझे कंफर्म नहीं कर रही, क्योंकि यार मैं जिस डाउन डायरेक्शन में चल रहा हूँ उसमें ऐसी ऐसी कैंडलें आएंगी तो कैसे चलेगा। मेरे को कोई ऐसा स्ट्रांगनेस नहीं दिखा रही, ऑलरेडी बार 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 बीच में से एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर ट्रेड कैसे लूँ, मुझे शॉर्ट ही नहीं मिल रही, तो मैं यहाँ पर वेट कर रहा हूँ। ठीक है, आगे बढ़ाता हूँ। ठीक है, सेलर बहुत स्ट्रांग आ रहा है, वेरी गुड, मतलब डाउन डायरेक्शन वापस कंटिन्यू करना चाहता अपना ट्रेंड को। ठीक है, लोअर लो लोअर हाई में मार्केट में दोबारा मार्केट लोअर लो लगाने की कोशिश कर रही है। मार्केट का टारगेट है इस लो के नीचे लो लगाना। कैंडल ने I think the gap down opening, देखते हैं, नहीं गैप डाउन नहीं दी। ठीक है, ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, यहां पर ये कैंडल इसलिए आ रही है क्योंकि अभी जो बायर ने बीच में अपनी स्ट्रांगनेस दिखाई, सेलर ने, एक मिनट मैं दिखा देता हूं क्योंकि कई भाई हैं जो मेरी समझाने के तरीके को बहुत प्यार करते हैं तो पसंद करते हैं, मैं चाहता हूं उनको मैं बहुत डीपली चीज़ें समझा सकूं। अब ये जो पॉइंट है ध्यान से देखना है, ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट से बायर आए, फिर इस पॉइंट से बायर एंटर हुए और सेलर ने इसी पॉइंट का ब्रेकआउट किया। तो क्या मेरे को आप खुद बताओ, बायर ने जब दो बार ही ट्राई किया मार्केट में नीचे से ऊपर की तरफ रिवर्सल करने का, क्या वो वीकनेस दिखाई? नहीं दिखाई। उल्टा यहां पर भी बायर ने बहुत स्ट्रॉन्ग एंट्री दिखाई, न्यू हाई लगाया, इसका मतलब बायर एंटर करेगा इसमें। लेकिन देखो मुझे पता है कई टाइम बायर एंटर करेगा, लेकिन बायर की अपॉर्चुनिटीज मैंने स्किप करी क्योंकि मैं डायरेक्शन के साथ ही चलूंगा। एक बार ये आदत बना लेना आपने, फिर आपको मजा आने लग जाएगा। फिर आप ऐसा नहीं होगा यार कहीं पे भी सिग्नल मिला मैंने ट्रेड ले लेता हूं सर मेरे साथ, क्योंकि बहुत भाइयों के मैसेजेस या फोन आते हैं सर मैं कहीं पे भी ट्रेड ले लेता हूं, मेरे को कहीं पे भी कंफर्मेशन लगती है मैं ट्रेड ले लेता हूं। वो रीजन यही है, आप अपना एक सीरीज एक सिस्टमेटिकली नहीं चल रहे। जब आप अपने माइंडसेट को ये बोले कि नहीं जब तक मेरा सेटअप नहीं बनता मैं पेशेंसफुली बैठा रहूंगा, अगर ये चीज आती है तो ही आप अच्छे एक ट्रेडर बन सकते हो। ठीक है, अब ध्यान से देखना, अब एक चीज होने वाली है, अब ध्यान से देखना। अब इस कैंडल पे लूंगा मैं एक कॉल की ट्रेड, कॉल की ट्रेड, एक मिनट पहले ट्रेड लगने तो ध्यान देना, कैंडल ओपन हुई फर्स्ट कहां गई, मैंने ये ध्यान दिया। अब मैं एक मिनट पहले इसमें एक चीज बता देता हूं, मार्केट के अंदर सेलर आ रहा था, आ रहा था, स्ट्रॉन्ग बायर आए, सेलर ने कंटिन्यूशन सिग्नल दिया, अगेन बायर ने डोमिनेट किया, अगेन सेलर ने कंटिन्यू किया, और इस जोन के, ओहो, इस जोन के नीचे, इस जोन के नीचे क्लोजिंग दी। तो ये बायर कैसे मान सकता है कि तू मेरा लेवल तोड़ रहा है और हमारे अंदर अभी इतनी स्ट्रांगनेस थी, तो ये कैंडल ने रिप्लाई दिया। ठीक है, अब इस कैंडल ने क्लोजिंग दी इस लाइन के नीचे, लेकिन मैं, मैं यहां पे लेने वाला था पुट की ट्रेड, लेकिन लास्ट मोमेंट पे मैंने एक चीज नोट करी, ध्यान से देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब इस कैंडल ने जोन में क्लोजिंग दी, ये जोन के नीचे नहीं है। अब ध्यान से देखना, कैंडल ओपन होते ही फर्स्ट कहां जाएगी। मैं लेने वाला था पुट की ट्रेड, ध्यान से देखना, लेकिन मैंने लास्ट मोमेंट पे क्या नोट किया, कैंडल ओपन होते ही फर्स्ट ये देखो नीचे गई, ठीक है। अब इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या, ध्यान से समझो, ये ट्रेड बहुत डीप है। क्या है इस ट्रेड के अंदर? अब बंदे समझ रहे होंगे कि सर इस लेवल का ब्रेकआउट हुआ, यहां पे ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद रिट्रेसमेंट आई, तो यहां पर पुट के साथ जाना चाहिए। लेकिन पुट के साथ अगर मैं जाता तो मैं वेट कर रहा था कैंडल ओपन होते ही फर्स्ट ऊपर जाए रिजेक्ट हो, तो मैं पुट के साथ जाता, तब मैं इसको रिट्रेसमेंट मानता। लेकिन हुआ क्या, कैंडल ओपन होते ही पहले नीचे गई। इसका मतलब क्या, ध्यान से देखो, ये जो एक इस कैंडल का जो लो है ना, इसके, इसके बीच का जो ये जोन है, ये इसके ऊपर क्लोजिंग दी है इस कैंडल ने, और वो कैंडल ओपन होते इसको टच करके बुलिश कैंडल बनना चाहती है, समझे? इसीलिए सिर्फ देखो एक सिग्नल से मुझे पता लग गया कि मैं क्या गलती करने वाला हूं। मैं पहले लेने वाला था पुट की ट्रेड, मैंने लास्ट मोमेंट पे कॉल की ट्रेड प्लेस क्यों करी, क्योंकि मैंने देखा कैंडल ओपन होते फर्स्ट नीचे गई, होल्ड रही, फिर हल्का सा रिजेक्शन नहीं, मैंने यहां पर कॉल की ट्रेड ली, समझे? बहुत डीप है, थोड़ा डीपली बताना पड़ता है ये चीजें, क्योंकि ऐसे आप नहीं ट्रेडर बन सकते कि आपको बस बेसिक चीजें पता लग गई तो आप ट्रेडर बन जाओगे। ये चीजें पता होंगी तभी आपको अच्छा मजा आएगा ट्रेड करने में, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे, ठीक है ना। देखो अब ध्यान से देखो, इस कैंडल ने रिजेक्शन भी, ये देखो नीचे की तरफ रिजेक्शन है ना, अगर मैं आपको ध्यान से दिखाऊं, इसने रिजेक्शन भी एग्जैक्ट यहीं से लिया, ध्यान से देखना, ये देखो इसी पॉइंट से रिजेक्शन लिया है। कैंडल ओपन होते ही फर्स्ट नीचे क्यों गई? अगर ये रिट्रेसमेंट थी और डाउन डायरेक्शन को कंटिन्यू करना था तो वो फर्स्ट ऊपर जाके नीचे की तरफ रिजेक्शन देती, मैं यहीं पे पुट लेता। लेकिन कैंडल ओपन होते ही फर्स्ट नीचे क्यों गई, ऊपर की तरफ रिजेक्ट क्यों हुई? इसका मतलब बायर कंटिन्यू करना चाहते हैं, और मेरे को ये इसका लो दिख गया, इसका मतलब बायर कंटिन्यू करना चाहते हैं। क्लियर? ठीक है, वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, <clears throat> कोई बात नहीं, थोड़ा डीप बताना हो, कम से कम थोड़ा लंबी वीडियो हो, जो बताएं सामने वाले को समझ आए तो खुशी होती है कि हाँ भाई जो बताया है सामने वाला समझ पा रहा है और उसको अप्लाई करता है तो उसको रिजल्ट दिखता है तो अच्छा लगता है, ठीक है ना। कोई बात नहीं, वीडियो लंबी हो भी जाती है तो कोई इतना इशू नहीं है। <clears throat> ठीक है, 6 5 4 3 2 1, देखा ये हमारी ट्रेड विन हुई। तो आज के लिए इतना काफी करते हैं, ठीक है। जितना डीप मैं बता सकता था उतना मैंने बताया। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। Okay bye brothers.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a Feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.